uttarpradesh से एक सनसनीखेज दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जहां एक ही घर से निकली छह छह लाशें। घर के ही बेटे ने अपनी मां, पत्नी, बेटे और दो बेटियों को बंदूक और हथौड़े से जान से मार डाला। आखिर ऐसा क्या हुआ परिवार के बीच जिसने इंसान को एक ऐसा हैवान बना डाला जिसके इस दिल दहला देने वाली घटना को अंजाम देते वक्त जरा भी हाथ ना कांपे। पूरी खबर विस्तार से बताएंगे, बने रहे वीडियो के अंत तक। नमस्कार, मैं गगनदीप और आप सब देख रहे हैं Cityweb न्यूज़। uttarpradesh के सीतापुर जिले में एक ही परिवार के छह लोगों की मौत की दिल दहला देने वाली वारदात सामने आई है। एक शख्स ने अपनी मां, पत्नी और बच्चों की निर्मम हत्या की वारदात को अंजाम दिया। इसके बाद आरोपी ने खुद को गोली मारकर जान दे दी। मौके से एक अवैध असला बरामद कर लिया गया है। 45 वर्षीय आरोपी ने घर में अपनी मां, पत्नी और तीन बच्चों को मारने के बाद खुद को भी गोली मारकर जीवन समाप्त कर लिया। पुलिस ने बताया कि आरोपी मानसिक रूप से विक्षिप्त था। जानकारी के अनुसार उसने मां को गोली मारी, पत्नी को हथौड़े से मारा और बच्चों को छत से फेंक दिया। सीओ महमूदाबाद दिनेश शुक्ला ने बताया कि युवक नशे का आदी था। परिवार वाले उसे नशा मुक्ति केंद्र ले जाना चाहते थे। इसको लेकर रात में विवाद हुआ। विवाद का ज्यादा बढ़ जाना ही इस घटना के होने का फिलहाल कारण माना जा रहा है। शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है और मौके पर भारी पुलिस बल तैनात है। इस पूरे प्रकरण को लेकर सीतापुर के ssp चक्रेश मिश्र ने घटना की जानकारी देते हुए क्या बताया, देखिए।
थाना रामपुर मथुरा के अंतर्गत ग्राम पालापुर से आज सुबह पुलिस को यह जानकारी मिली कि एक व्यक्ति जो मानसिक रूप से विक्षिप्त है, इसका नाम अनुराग सिंह, उम्र 45 वर्ष बताया जा रहा है, इसके द्वारा अपने परिवार के पांच सदस्यों की हत्या करके स्वयं को गोली मारकर आत्महत्या कर ली गई है। आ, मौके से जब पुलिस के द्वारा जांच की, की गई तो वहां पर इनकी माता सावित्री देवी, जिनकी उम्र लगभग पैंसठ वर्ष, पत्नी जिसकी उम्र लगभग चालीस वर्ष व तीन बच्चे जिनकी उम्र क्रमशः बारह, नौ और छह वर्ष की है, इनको इन्होंने मारा है। उसके पश्चात खुद को मारा है। पुलिस के द्वारा एफएसएल टीम के द्वारा संपूर्ण पहलुओं की जानकारी की जा रही है व विस्तृत जांच के पश्चात आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। धन्यवाद।
फिलहाल घटनास्थल को सील कर दिया गया है। मौके पर पुलिस और फोरेंसिक टीम जांच कर रही है। मृतकों में आरोपी अनुराग की उम्र 45 साल है। उसके अलावा मां सावित्री देवी 65 साल, पत्नी 40 साल और बच्चों की उम्र क्रमशः 6 साल, 9 साल और 12 साल की बताई जा रही है। जानकारी के अनुसार मथुरा थाना क्षेत्र के पल्हापुर गांव में अनुराग सिंह 45 वर्षीय ने रात 2:30 से 3 बजे के करीब सबसे पहले अपनी मां सावित्री देवी को गोली मारी। इसके बाद पत्नी प्रियंका सिंह को गोली मारी। इसके अलावा पत्नी के सिर पर हथौड़े से वार किया ताकि वो जिंदा ना बच सके। पत्नी के पास ही यह हथौड़ा पड़ा हुआ भी मिला है। इसके बाद बेटी असफी, अरना और पुत्र अद्विक को छत से नीचे फेंक दिया। फिर अनुराग ने खुद को गोली मार ली।
मृतक अनुराग सिंह के भाई अजीत सिंह ने खुद को एक कमरे में बंद कर अपनी जान बचाई। उसने बताया कि रात ढाई से तीन बजे के बीच गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। जब वह कमरे से बाहर आया तो उसने यह खूनी मंजर देखा। इसके बाद अनुराग उसे भी मारने के लिए दौड़ा, लेकिन अजीत सिंह ने खुद को कमरे में बंद कर लिया। अगर वह ऐसा नहीं करता तो अनुराग उसे भी मार देता। सनसनीखेज वारदात से पूरे गांव में हड़कंप मच गया है। मौके पर भारी भीड़ जुट गई है। सूत्रों ने बताया कि अनुराग के कमरे में बेड के पास से एक 315 बोर का अवैध असला बरामद हुआ है। ssp चक्रेश मिश्र ने बताया कि मौके से एक अवैध असला बरामद कर लिया गया है। अलग अलग शव पर अलग अलग तरह के चोट के निशान हैं। छत से फेंकने वाली बात इस परिवार के ही एक सदस्य ने बताई है। फिलहाल मामले की जांच कर रहे हैं। शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। रिपोर्ट्स के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। इस खबर से जुड़ी अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए बने रहें Cityweb न्यूज़ पर।